कैसे हैं आप सब दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी तीन ऐसे टिप्स जो आपके दान्तों को बहुत वाइट बना देंगे और दोस्तों अगर आपके दान्तों में कीडा लग रहा है तो वो भी प्रॉपरली ठीक हो जाएगा अगर आपके दान्त हैं बहुत जादा पी ले तो दोस्तों इस पीले पन को अपने दान्तों को बहुत ही असानी से इन घरेलू टिप्स से आप हटा सकते हैं तो चलिए दोस्तों देखते हैं हमने इन तीनो टिप्स में से किसको यूज़ करना है कैसी यूज़ करना है तो दोस्तों सबसे पहला उपाई जो है वो है चारकोल आपको और उस चारकोल से आपने चारकोल का ये पाउडर जो है उसे अपने हाथों में अपनी उंगली पर लेना है और उसे अपने दान्तों पर प्रॉपरली रब करना है हलकी हलकी सी अपने दान्तों पर इसकी Rubbing करते रहेize, 2 से 3 मिनट तक Rubbing करने के बाद आप कुला कर लीजिए, पानी से अपने दान्तों को अच्छी तरह से clean कर लीजिए, आप देखेंगे आपके दान्त बहुत ज़ारा clean हो चुके हैं, चार्कोल जो है वो आपके दान्तों को properly और जो पीलापन है दान्तों का वो प्रॉपरली निकाल भी देता है तो दोस्तो आप इसे वीक में 2-3 बर ट्राय कर सकते हैं बहुत भी बैनिफीशल है बहुत भड़ी है दान्तों के पीलेपन को उटाने के लिए तो जो next है दोस्तों वो बहुत असान है केला हमारे हर घर में पाया जाता है दोस्तों हमने केले का छिलका लेना है और उसकी rubbing हमने अपने दांदों पे करनी है छिलके को सिर्फ हमने छिलके का इस्तेमाल करना है और उसे अपने दांदों पे rub करना है जिसकी मदद से हम अपने दान्टों का पीलापन बहुत असानी से निकाल सकते हैं जी गाइस जो थर्ड उपाय है उसके लिए हमें चाहिए एक चुथाई चमच हम सरसू का पेल लेंगे और उसके अंदर आधा चमच नमक लालेंगे जी दोस्तों और अपनी उंगली की मदद से दोनों को मिक्स करके अपने दान्टों पे रब करना है अच्छी तरह से पने दान्टों पीसे रबिंग कीजिए रबिंग करने से क्या होगा एक तो आपके दान्टों का पीलापन खतम हो जाएगा और दूसरा दोस्तों कीडा लगने की संभाबना भी काफी कम हो जाएगी इससे आपके दान्तों में कीडा भी नहीं रगेगा तो दोस्तों ये तीनों पाई बहुत ही असान है तीनों में से किसी को भी एक फॉलो कर सकते हैं अगर आपके दान्त हैं बहुत जादा पी ले इसके रिलेटेड अगर कोई भी इन्फरमिशन आप मुसे चाहते हैं तो नीचे कमेंट शेक्शन में लिख सकते हैं इस वीडियो को आप अपने दोस्तों तो शेयर भी करें ताकि उनका हैल्प हो सके अगर पहली बार आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो दोस्तों वीडियो के नीचे एक रैड कलर का बॉक्स है सब्सक्राइब का और एक बैल आइकन भी है प्लीज दोनों पे क्लिक जरूर कर दीजगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो उपलोड करू उसका मैसिज उसकी नोटिफिकेशन आपसे स्कीप ना होबाए तो दोस्तों मेरते एक अच्छी सी इंफर्मेशन के साथ तब तक के लिए गुद्बाई चेक केर